हाँ चली।
हेलो फ्रेंड्स तो फाइनली आज से हमारे फ़ंक्शन स्टार्ट हो रहा है। हम रात भर नहीं सोए, सुबह छः बजे से हम ड्यूटी पे लग गए मियाँ बीवी। सारा सामान हवन का, पूजा का, जो भी चाहिए, इस घर से उस घर हम बस यही काम करते रहे कूली बन के सुबह से। और अब फाइनली ग्यारह बज रहे हैं टेन फोर्टी फाइव मेरी सबसे पहले मेरी छोटी वाली ननद पहुँच रही होगी। तो ये देखिए, <laughs> आज गुरुजी का बर्थडे आप लोग जब तक वीडियो देखेंगे बहुत लेट आएगा, ठीक है? सो यहाँ पे मेरे हस्बैंड चाह रहे हैं कि हम उनका अच्छे से welcome करें। तो ये तिलक है, रोली, चावल और इसमें पानी मैं वहीं ले जाके भरूँगी होटल में और इसमें एक्चुअली मीठा रखते हैं, पर मैंने मीठे की जगह केक लिए क्योंकि आज हमने गुरुजी का बर्थडे है ना तो केक चढ़ा के केक कटिंग की थी। Pure eggless vanilla with walnuts cake है ना? तो यही मैंने सोचा सबका welcome करेंगे।
ड्रेस।
आ, ये ना मेरी बहन मुझे भी शॉपिंग कराने लेके गई थी जहाँ मैं अपने मदर इन लॉज के लिए साड़ी ली अपने लिए साड़ी ली। वहाँ ये सूट मुझे बहुत पसंद आया लेकिन उनकी बेस्ट फ्रेंड मधु भाभी ने ले ली। वहाँ पे फिर हम दोनों बहनों ने नोच नोच के दे दो दे दो दे दो <laughs> आधी घंटा दुखी किया। प्लीज़ दे दो मेरा फ़ंक्शन है। ब्लैकमेल करके उनसे ले ली फिर बिल पे करके हम अपने लिए ले आए मैं अपने लिए ले आई ये मैंने स्टिच करवाई थी और बस। फटाफट हम पहुँच गए थे होटल में जहाँ मेरे इन लॉज ऑलरेडी आ चुके थे। तो ये है मेरे मदर इन लॉ इन्होंने मुझे गृह प्रवेश की खुशी में अब मुझे पता नहीं कैसे समझो ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ना, हम इसे गजरा चूड़ी बोलते हैं, गजरा चूड़ी। ये सोने की होती है और ऊपर ना मोती की पूरी डिज़ाइन होती है। हमारे साइड, हम मारवाड़ी में ना ये बहुत मतलब बड़ा गहना माना जाता है। तो मेरी मदर इन लॉ ने ये मुझे गिफ्ट में दिए हैं और फिर हम बातें करने लग गए कि कौन आया, कौन नहीं आया और फटाफट फिर दरवाजे की तरफ़ भाग रहे हैं कि भाई सब पहुँचने वाले हैं, उनके स्वागत की हम तैयारी करते हैं। ये मेरी छोटी ननंद है, ये मेरे देवर है, ये मेरे देवर और ननंद के बच्चे जो आपस में खेल रहे हैं और हम लोग सब हंस रहे हैं और ये स्वागत नहीं हुआ, आप लोग पहले ही अंदर आ गए। <laughs> फिर सबको बाहर भगाया गया कि चलो हमें वीडियो भी बनाना है, हमें फ़ोटोज़ भी खींचनी है, तो अब हम सबका स्वागत करेंगे और फिर <laughs> अंदर जाएँगे। खूब मस्ती की हम लोगों ने। सो मेरे आ, सबसे बड़ी जो मेरी ननंद है वो गुवाहाटी में है, फिर संगीत है, फिर मेरी छोटी ननंद है, इनका नाम रीना है। सो रीना दीदी और गौतम जी ये लोग जयपुर में रहते हैं। बहुत बड़ी जॉइंट फैमिली है इनकी और खूब मस्ती करते हैं हम जयपुर में जब इनके घर जाते हैं। इनकी मदर इन लॉ तो इतनी मस्त है, मैं क्या बताऊँ बस। और ये दीदी के दोनों बच्चे, अच्छा लग रहा है ना जब सारा परिवार इकट्ठे होता है, मन खुश हो जाता है और बच्चे तो आपस में ऐसे घुल मिल जाते हैं ना कि पता ही नहीं चलता है कौन सा किसका बच्चा है। बस ठीक है, सब बच्चे आपस में खेल रहे होते हैं और मदर्स जो है ना वो फ्री हो जाती है। और ये छोटी सी प्यारी सी संगू बाबा की लाडली, अब आप सोचोगे संगू बाबा कौन है? मेरे हस्बैंड को घर पे संगू बोलते हैं, तो ये संगू बाबा बुलाती है, बड़े पापा को बाबा बोलती है। तो संगू बाबा की लाडली है, दोनों एक दूसरे के चिपकू हैं। मेरे देवर की बेटी यशवी, सो सबसे छोटी है तो सबसे ज़्यादा मस्ती इसी के साथ हम लोग कर रहे हैं आजकल, क्योंकि जो घर में सबसे छोटा बच्चा होता है ना, सबको लगता है यार पकड़ लो इसे, गोदी उठा लो, खेल ले, बातें कर ले।
ये है मेरे देवर देवरानी और फिर ये भी टाइम से आ गए थे, सारे इकट्ठे आ गए थे, हम ही पाँच मिनट लेट पहुँचे थे। बस इस तरीके से मस्ती करते करते सबका स्वागत किया हमने। फाइनली आ पहुँचे मेरी मम्मी पापा भाई भाभी। ये है किशिता जिसमें मेरी जान बसती है। ये मेरे भाई की बड़ी बेटी है। सो जब मैं कवारी थी ना तभी ये पैदा हुई थी। इसको मैं एक बैग में डाल के कंधे पे लटका के खूब घुमाती थी बाइक पे। ये है मेरे पापा। आ, आप लोग तो मिले हुए हैं ही ना <laughs> पहचानते हैं। और ये है हमारी छोटू जो आ रही है पीछे, यानी किशु की छोटी बहन ऋषिता, और हम इसे बोलते हैं छोटू। खूब मस्त है ये। किशु है ना थोड़ी सीधी सीधी है और छोटू हमारा मस्त है शॉट देने में। और किशिता तो एकदम क्यूट सी छोटी सी, आपको पता है किशिता मॉडलिंग भी करती थी, इतनी क्यूट सी लगती थी, उसके कर्ली बाल थे, अभी भी हैं पर कम है पहले जितने। और ये है मेरी भाभी, इनका नाम है नीतू। वो वीडियोस में कम आना चाहती है, नहीं दीदी मुझे मत दिखाओ <laughs> उनको थोड़ा कम पसंद है वीडियोस में आना, पर हाँ मस्त है। हम लोग जब सारे इकट्ठे होते हैं ना खूब मस्ती करते हैं, जब सारे कज़न्स और भाभियाँ मिलते हैं। और ये है मेरी मम्मी, जी हाँ ये वही लेडी है, ये वही औरत है, ये वही आंटी है, ये वही मेरी माँ है जो सारा सामान मुझे कोरियर करती रहती है और मैं आप लोग को <laughs> दिखाती रहती हूँ कि देखो मेरी मम्मी ने क्या भेजा। और ये है मेरा बड़ा भाई। आप लोग को एक बात बताऊँ राज की, हम दोनों का एक ही दिन जन्मदिन है, मार्च तेरह को, लेकिन हम दोनों के बीच में चार साल का गैप है। वो मेरे से चार साल बड़ा है और जितनी बार मैं उसे देखती हूँ वो अलग ही लगता है। इस बार पतला हो गया है और इतने सर पे घुंघरालू बाल आ गए, बीच में एकदम छोटे छोटे बाल थे। हम दोनों भाई बहन ऐसे हैं, हर रूप में अलग लगते हैं, है ना। कभी ऐसी हेयर स्टाइल कर ली, कभी वैसी हेयर स्टाइल कर ली। बस जैसे ही सब लोग आते हैं एक दूसरे से मिलना, सबको अपने अपने रूम में जाना, यही सब चीज़ें चलती है। कैसे हो आंटी, कैसे हो आप, कैसे हो सगीसा। अच्छा सगीसा का मतलब क्या बताऊँ, मेरी मम्मी और मेरी सासू जी, इन लोग का जो रिश्ता है सगे संबंधी का, हम लोग बोलते हैं सगीसा सगोसा, मतलब जेंट्स को सगोसा और लेडीज़ को सगीसा। बस सारे मिल रहे हैं आपस में, पुरानी बातें याद कर रहे हैं, अरे हम कब मिले थे पिछली बार, यही सब तो होता है। और मैं आ गई हूँ फटाफट सबके कमरों में हैम्पर्स रखने के लिए, ताकि फंक्शंस के बीच में अगर किसी को थोड़ी बहुत भूख लगे तो वो निकाल निकाल के खा लें, क्योंकि सब बाहर खड़े हैं, मैं इनको हैम्पर दे के जा रही हूँ। अभी हमारे बहुत सारे गेस्ट नहीं आए हैं, बड़ी वाली ननंद, चाची सास, चाचा ससुर, छोटी वाली ननंद, अरे अभी बहुत लोग आने बाकी है, प्रिंसी आनी बाकी है, इतने रूम्स बुक किए थे, लेकिन मेरा तो टाइम निकला जा रहा है, मुझे तो घर जाना है ना फटाफट, और जाके मुझे होना है रेडी। सो सारा काम जितना था मैंने अपनी देवरानी को संभाला और मैं भाग रही हूँ घर।